हेलो डियर स्टूडेंट्स, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani educational group Pachkodiya Jobnet Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का ग्वार की फसल में। जी हां students, now we are on the cluster bean. Cluster bean के दो, ग्वार के दो, Gawar के दो, है ना भाई, Gawar के दो, गुआर के दो, whatever you want to say you can say. Anjali बेटी, रितु बेटी, देवेंद्र जी, एग्रीकल्चर मुकेश साहिद जी, सभी को जय राजधानी। हेमलता कुमावत बेटी को, रवीना मीना राजधानी, रितु बेटी हेमलता कुमावत, साक्षी सैनी झुंझुनू से, काव्या बेटी, सभी का स्वागत है। मीनू मीना बेटी, रवीना जयपाल जी, सभी का स्वागत, welcome welcome in the Rajdhani educational group Pachkodiya Jobnet Jaipur. और आज है हमारा इंपॉर्टेंट क्रॉप ग्वार है भाई, राजस्थान है, ग्वार है तो राज, मतलब राजस्थान है तो ग्वार है। राजस्थान में तो भाई ग्वार ही ग्वार, मतलब ग्वार का ही ज्यादा, मतलब ग्वार ही इंपॉर्टेंट है, मतलब ग्वार Gawar Gawar है, मतलब Gawar <laughs> समझ रहे हो क्या भाई। सभी का स्वागत है। राजस्थान में ग्वार की खेती ज्यादा होती है। I want to say that Rajasthan is the major producer of guar. तो now we are on guar, cultivation of guar. चलो किसका देते हैं, ये बोर्ड खिसकने वाला है। तो Cultivation of Guar बोले तो Cluster Bean, अंग्रेजी में क्या कहते हैं, ग्वार भी कहते हैं। हाँ अंग्रेजी में ग्वार, हाँ ग्वार कहते हैं। और Cluster Bean तो कहते ही है। क्लस्टर बोले तो गुच्छे और बीन बोले तो फली, जो गुच्छों में लगे फली वो हो गया Cluster Bean. तो भाई सभी को नमस्कार, सभी को जय हिंद जय राजधानी। और ये ग्वार की खेती शुरू होने जा रही है और अभी कर देते भाई, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे ग्वार की खेती में। ग्वार भाई ग्वार इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के हिसाब से ग्वार इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसका बॉटनिकल नेम ले लेते हैं। तो बॉटनिकल नेम जो ग्वार का होता है वो होता है सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा, सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा, सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा, सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा, साइमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा। इंग्लिश में लिखो तो सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा, टेट्रागोनोलोबा। तो सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा ग्वार है सायमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा। तो बॉटनिकल नेम क्या हो गया भाई, साइमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा।
आता होगा सभी बच्चों को। सायमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा, सायमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा, सायमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा, साइमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा। चलिए फैमिली चलते हैं। तो भैया दलहनी कुल है इसका, मतलब लेग्यूमिनेसी फैमिली है इसकी, फेबेसी फैमिली है इसकी, तो लेग्यूमिनेसी या कह दो फेबेसी, तो लेग्यूमिनेसी या फेबेसी फैमिली का है। इट मींस नाइट्रोजन का स्थिरीकरण तो कर ही लेगा भाई, नाइट्रोजन का फिक्सेशन तो ये कर ही लेगा। तो सायमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा, और फैमिली कौन सी हो गई? लेग्यूमिनेसी। क्रोमोसोम नंबर ट्वेन बराबर ट्वेंटी टू, क्रोमोसोम नंबर ट्वेन बराबर ट्वेंटी टू, ट्वेन बराबर ट्वेंटी टू। अंकुरण की बात करें तो एपीजियल टाइप का जर्मिनेशन, जिसमें बीज पत्र जमीन के ऊपर आ जाएगा, मतलब जमीन के ऊपर ही बीज पत्र निकल के आ जाएगा। Germination is equal to epigeal, epi बोले तो ऊपर और हाइपो बोले तो नीचे, तो epigeal type of germination is here. फली हर लेग्यूमिनेसी फल जो क्रॉप होती है उसकी सभी की तो फलियां कहलाती है पोड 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 पोड। फली है लेग्यूमिनेसी, पोड फली है लेग्यूमिनेसी, पोड फली है लेग्यूमिनेसी। तो भाई सायमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा, सायमॉप्सिस टेट्रागोनोलोबा, लेग्यूमिनेसी फैमिली हो गई। ट्वेन बराबर ट्वेंटी टू, ट्वेन बराबर ट्वेंटी टू, ये हो गया। उसके बाद अंकुरण है एपीजियल, फल हो गया पोड। भाई पीडीएफ डाल रहे हैं बेटा, ग्रुप के अंदर डाल रहे हैं, आप लेट जुड़े होंगे उससे पहले डल गई होगी ना, डाल देंगे और ठीक है। उसके बाद चलते हैं, फल पोड हो गया। उत्पत्ति की बात करते हैं तो हिंदुस्ता मारो हिंदुस्ता, गंवार वालो हिंदुस्ता। तो गंवार की जो उत्पत्ति स्थल है बोले तो ओरिजिन प्लेस, आपको पता है ओरिजिन प्लेस किसके आधार पर बनाए जाते हैं, जहां पर सबसे ज्यादा जंगली जातियां मिलती है या जंगली जातियों में सर्वाधिक विभिन्नता मिलती है। जैसे गुआर है तो गुआर की जो जंगली जाति है उनमें सबसे ज्यादा वेरिएशन जहां मिलने का, सर्वाधिक विभिन्नता मिलने का, विविधता मिलने का, वो ही तो क्या रहने का, उत्पत्ति स्थल बनने का। जहां सबसे ज्यादा प्रकार की जंगली जातियां मिल जाती है उस फसल की, जिस फसल को हम पढ़ रहे हैं, तो भाई उसी के अंदर वो उसको उत्पत्ति स्थल माना जाता है। राइट है भाई। भाई अंकित मीणा जी नहीं डाल रहे, ऐसा लिख के आप ये सारे बच्चे इनका अपमान कर रहे हैं, जब आपको पता ही नहीं है कैसे है व्हाट्सएप चलती है, नहीं डाल रहे, बावला आदमी है। उत्पत्ति तो वेविलोव ने कहा भारत है इसकी उत्पत्ति। वेविलो वेविलो भारत के लिए बोला, वेविलो वेविलो भारत के लिए बोला। भारत के लिए कौन बोला?
कौन बोला भारत के लिए? वेविलोव। वो वे, वेविलोव ने कहा भारत है। कोई बात नहीं, नहीं डर ली तू, कोई नहीं बेटा, ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं डर ली तू, ठीक है, अब दोबारा कमेंट मत करना। उसके बाद चलते हैं, वेविलोव के अनुसार है भारत। तो अब देखिए आगे चलते हैं, समझ में आ गया भाई। सायमोप्सिस ट्राइगोनोलोबा फैमिली लेग्यूमिनेसी अंकुरण एपिजियल, और फल होता है पोड, फल होता है पोड, राइट है भाई। उसके बाद वेविलोव कहता है भारत का है। अच्छा, वैज्ञानिक नाम के लिए हमने कई बार मैंने आपको बताया भाई, दो नाम आते हैं, पहला नाम वंश का, दूसरा नाम जाति का। पहला नाम वंश का, दूसरा नाम जाति का, राइट है भाई। नाम दिए किसने थे? बोला जी ये दिए थे केरोलस लीनियस ने। केरोलस है लीनियस, केरोलस लीनियस ने द्विनाम पद्धति दी थी जिसमें दो नाम होते हैं, राइट है भाई। हाँ और कर दे बेटा, कर दे। पर्सनली भी किसी को कोई लेट जुड़ा हो तो मैं पर्सनली भी डाल रहा हूं। कोई बच्चा लेट जुड़ा हो ना, उसने कहा कि सर पहले वाली पीडीएफ डाल दो, तो मैं उसको पर्सनली भी डाल देता हूं। बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको पर्सनली डाल दिया और नीचे लिख दिया बेटा आगे से ग्रुप में ही मिलेगी, आगे से ग्रुप में ही मिलेगी, उसके नीचे ऐसे लिखा हुआ कई सारे बच्चे होंगे, ठीक है। लेकिन ये ग्रुप अगर किसी ने, कोई ये नहीं कह सकता कि मैंने कल ग्रुप ज्वाइन किया था और मेरे को डली नहीं, क्योंकि कल कम से कम जो अगली जो तीस नंबर की जो तीस क्वेश्चन की क्विज तो डली है, इसका मतलब कोई दूसरा ग्रुप ज्वाइन कर लिया भाई ने, तीस की तो डली है, वो तो डेली डल रही है शाम को, मान लेते पुराने वाली नहीं मिली साहब, बीस पीडीएफ या पंद्रह पीडीएफ नहीं मिली तो एक तो मिली है, तो ऐसे नहीं कह सकते डलती नहीं है, गलत बात है। चलिए कोई नहीं, दैट्स उसकी खुद की पर्सनल वो है। अभी चलते हैं, उत्पत्ति हो गई वेविलो के अनुसार भारत, ठीक है भाई। देखो ये बच्चे कह रहे हैं जी सर सही बात है, हमने मैंने कहा ना भाई पर्सनली भी डाल दी मैंने, बहुत सारे बच्चों को जो लेट जुड़े भाई पर्सनली ले लो, जिन्होंने कह दिया भाई सर पुरानी डाल दो उनको डाल दी, बाकी पुरानी वाली रिपीट भी कर देते हैं उसी ग्रुप में दोबारा डाल देते हैं कि भाई नए बच्चे जुड़े उनको मिल जाए, राइट है भाई। चलिए अब चलते हैं, सबसे ज्यादा सूखा सहन कौन करती है? मोठ। मारो रे मोठ तो सबसे ज्यादा सूखो सहन करे, मारो रे मोठ तो सबसे ज्यादा सूखा सहन करे। मोठ के बाद में गंवार सोनियो मोठ, तो सबसे ज्यादा सूखा सहन करने वाली, सर्वाधिक सूखा सहन करने वाली, सहन करने वाली मोठ है, और मोठ के बाद में गंवार है। इसका मतलब गंवार भी सूखा तो सहन कर ही लेता है, तो सबसे ज्यादा सूखा सहन मोठ रसोड़ियों बाद में आग्यो गंवार रसोड़ियों, राइट है भाई। सूखा सहन करने में मोठ के बाद गंवार का दूसरा नंबर है। बाजरा का रविंद्र जी कह रहे हैं तीसरा नंबर है। सूखा सहन करने वाली है तो कर लेती है बेचारी, किसी को कुछ नहीं कहती, बोला पानी नहीं है कोई बात नहीं अंकल चला लेंगे हम तो काम, ठीक है। राजस्थान, हिंदुस्तान में देखो सबसे ज्यादा होता है राजस्थान में, भारत में सबसे ज्यादा ग्वार राजस्थान, मारो राजस्थान, भारत में सर्वाधिक राजस्थान में होता है।
सर्वाधिक जो ग्वार है वो राजस्थान में होता है, लेकिन राजस्थान में बीकानेर पिचहत्तर परसेंट ग्वार भारत का राजस्थान में होता है। 75% ग्वार अकेला राजस्थान करता है, तो सल्यूट द राजस्थान। 75% अकेला राजस्थान करता है। और राजस्थान में जनरली जो है ना बीकानेर ऑन द टॉप है और विश्व में भारत है, तो राजस्थान में Bikaner generally on the top रहता है। भारत में राजस्थान, राजस्थान में बीकानेर, भारत में राजस्थान, राजस्थान में बीकानेर। क्लस्टर नाम क्यों पड़ा? क्लस्टर को अगर आप एबीसीडी में A double P L E apple, apple means save, B A double L ball, ball means गेंद, और C L U S T E R cluster, cluster बोले तो गुच्छा रे, क्लस्टर बोले तो गुच्छा, तो इसको Cluster Bean बोलते हैं। What is the cluster? गुच्छा रे। What is cluster? गुच्छा रे। और बीन बोले तो फलिया, बीन बोले तो फलिया, तो जिनकी गुच्छे में लगे फलिया, जिसकी गुच्छे में लगे फलिया वो कहलाता है cluster bean, cluster bean, cluster bean, guar, guar, cluster bean. तो जिसकी बीन, जिसकी बीन बजे, मतलब बीन बजे नहीं, सॉरी, बीन लगे गुच्छे में, जिसकी बीन लगे गुच्छे में कहलाता है Cluster Bean, या यूं कह दो जिसकी बीन लगे क्लस्टर में कहलाता है Cluster Bean, Cluster Bean. सत्रह परसेंट, सत्रह परसेंट लेके घूम रहा है प्रोटीन, मारा रे गंवार में सत्रह percent protein, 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 सत्रह परसेंट प्रोटीन, प्रोटीन, मारा रे गंवार में सत्रह परसेंट प्रोटीन, राइट भाई। और तीस से तैतीस, ट्वेंटी नाइन को चेंज कर लीजिएगा भाई, thirty two, thirty three, all the important and very high quality books, उसमें लिखा हुआ है थर्टी टू थर्टी थ्री, तो चेंज कर लो, कोई नहीं, कल अपन क्वेश्चन भी था कल वाला, थर्टी टू थर्टी थ्री आएगा। तीस से तैतीस परसेंट गम होता है, गम होता है। दूजे का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया, वो अलग गम है, ये गोंद है, ये तो नान्या, यो तो नान्या गम छे, गोंद छे, गम छे। तीस से तैतीस गम छे, गम छे, गोंद छे, गोंद छे, है ना भाई, गम या गोंद, राइट है भाई। वो एक गम और होता है दुख, वो उर्दू का लफ्ज है, वो गम क्या है भाई, उर्दू का लफ्ज है, उर्दू का शब्द है, वो अलग है, उसका मतलब क्या होता है दुख। दूजे का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया, मेरा गम कितना कम है। तो मैंने रात को मजाक कर रहा था, मैंने कहा फिर इसका मतलब गम यानी गोंद होगा, तो फिर यूं होगा, दूजे का गोंद देखा तो मैं अपना गोंद भूल गया, मेरा गोंद कितना कम है, वो अलग है भाई। तो तीस से तैतीस परसेंट रखता है ये गम। अब ये गम या गोंद काम में क्या आता है भाई, बहुत काम में आता है ये। इसे दवाइयां बना लो, दवाई बना लो गम सूजी, ओ हो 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 हो, गोंद से बना लो दवाई, टे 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 टे, खनिज उद्योग में काम आवे, आहा हा हा, खनिज उद्योग में भी काम आता है ये गोंद। क्या क्या काम आता है भाई? गम है, दवाई बना लो गम सूजी, खनिज उद्योग में गम चावे, गम चावे मतलब गम की जरूरत है। कपड़ा और कागज उद्योग में भी, कागज कपड़ा उद्योग में, ओहो हो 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 हो, कागज और कपड़ा उद्योग में भी चाहिए भाई। गम क्या काम आ रहा है, गोंद क्या काम आ रहा है? बोला दवाइयां, बोला तो, बोले तो दवाइयां बनती है, खनिज उद्योग में काम में आता है, कपड़ा उद्योग में काम आता है। इसके अलावा सौंदर्य प्रसाधन, बोले तो कॉस्मेटिक्स, सौंदर्य प्रसाधन बोले तो कॉस्मेटिक्स, नहीं बोले तो कॉस्मेटिक्स। सात दिन में गोरा बनाए फेयर एंड लवली, भाई साहब अगर सात दिन में गोरा बनाए तो भैंस को लगा के चेक कर लो पहले एक बार, है ना। सौंदर्य प्रसाधन क्या होते हैं? कॉस्मेटिक्स, जैसे लिपस्टिक, तो लिपस्टिक में भी भैया ग्वार का गम ही आता है, गोंद आता है, राइट है भाई। क्रीम, क्रीम, शैम्पू, ये सारे सही बात है। फेयर एंड लवली सात दिन में गोरा बनाए, अगर भैंस को, पहले भैंस को लगाने का, अगर भैंस गोरी हो गई, अगर भैंस काली से थोड़ी बहुत भी सफेद हो गई तो हम पूरा का पूरा एक टैंकर मंगाएगा और उस टैंकर में पंद्रह बीस दिन अंदर ही बैठा रहेगा, केवल मुंह को बाहर रखेगा, फिर वापस अंदर डाल लेगा, फिर बाहर निकाल लेगा। अगर फेयर एंड लवली किसी को गोरा बनाए, दुनिया में कोई किसी को गोरा बना नहीं सकता। गोरा बनाने का जो काम है वो हमारी चमड़ी में पाए जाने वाले मिलेनिन वर्णक के कारण होता है। मिलेनिन कौन सा वर्णक होता है? मिलानिन पिगमेंट, उसकी वजह से होता है। अगर किसी के वो ज्यादा है तो काला ही रहेगा वो, उसको कोई गोरा नहीं बना सकता। और जिसके वो कम होता है, केवल थोड़ा सा धूप का फर्क पड़ता है, थोड़ा सा क्या होता है, धूप का फर्क पड़ता है। थोड़ा धूप ज्यादा तो मिलेनिन हल्की सी बढ़ जाती है, छाया में रहोगे तो मिलेनिन कम हो जाएगी। बाकी दुनिया की कोई क्रीम किसी को गोरा नहीं बना सकती, ये पक्की बात है, मिलेनिन का फर्क पड़ता है। तो चलो कोई नहीं, फिलहाल हम तो यहाँ जस्ट एंजॉय कर रहे हैं। फेयर एंड लवली वाले नाराज हो जाएंगे, बोला कितने ग्राहक एक साथ तोड़ दिए, है ना भाई। तो ग्वार के गम में देखो, गम क्या काम आ रहा है? दवाई बना लो गोंद गम से, गम से बना लो दवाई, गम ले लो खनिज उद्योग में, गम से गम ले लो कपड़ा खनिज, मतलब कपड़ा और उद्योग। उसके अलावा सौंदर्य प्रसाधन, लिपस्टिक बना लो गम सूजी, क्रीम बना लो गम सूजी, शैम्पू बना लो गम सूजी। तो ये गम से बनने वाले सारे के सारे उपयोग है इस गम के। एक्चुअली ये गम मिलता किससे है? एंडोस्पर्म से मिलता है। ये जो गम मिलता है ना ग्वार में, वो भ्रूणपोष से मिलता है। किधर से प्राप्त होता है भाई? एंडोस्पर्म। गोंद कहां से मिल रहा है इसमें? एंडोस्पर्म, जिसको आप कहेंगे बीज का भ्रूणपोष।
तो गोंद मिले भ्रूणपोष से। ओहो हो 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 हो, राइट है भाई, सही चल रहा है। तो ग्वार के दानों में 30 से 33% गम होता है, और ये गम क्या काम में आता है? दवाई बना लो, खनिज उद्योग में, कपड़ा कागज में और सौंदर्य प्रसाधन बनाने में काम में आता है। इसके दाने और चूरी ये पशुओं का पौष्टिक आहार है। इसका जो दाना, भाई दाना भी खिलाते हैं और इसकी चूरी भी आती है, ग्वार की चूरी, ये दोनों पशुओं के लिए बड़ा पौष्टिक आहार है। मतलब पशु खा के बड़े प्रसन्न हो जाते हैं और बड़ी दुआएं देते हैं, भाई भगवान इसका भला करे, हा हा मीठा मीठा, ऐसे बातें करते हैं गाय भैंस भेड़ बकरी। भाई नेटवर्क इश्यू देखना आ रहा है क्या? आ रहा बताए भाई, नहीं आ रहा बेटा, यहाँ यहाँ नेटवर्क परफेक्ट चल रहा है। तो इसका दाना और चूरी पशुओं को खिलाने के काम में आ जाता है। ठीक है भाई, दाना क्या होता है? ओ वो जो सॉरी हाँ दाना, वो पहले 17% जो प्रोटीन बताई थी ना, 17% वो बेटा चारे में आएगी, चारे में मिलेगी 17%। ये 17% प्रोटीन चारे में है, चारे में, चारे में 17% प्रोटीन चारे में, चारे चारे में आएगी, वो चारे में आएगी, सही चल रहा है ना, वो चारे में कर लेना इसको, वो बीजों में नहीं आएगी, बीजों में तो बहुत होती है भाई, बीजों में तो होती है, दाने में तो होती है 45% प्रोटीन। नेटवर्क सही चल रहा है ना, दाने में, ग्वार के दाने में 45% प्रोटीन, ग्वार के दाने में प्रोटीन 45, चारे में 17% प्रोटीन, ओए चारा चारा 17% प्रोटीन, ओए दाना दाना, ओए 45% प्रोटीन, राइट है भाई। 45% प्रोटीन तो है दाने में, दाने में, दाने में 45 45 45, दाने में, दाने में, दाने में 45 45, और चारे में, चारे में 17 17, चारे में, चारे में 17 17। इसकी हरी फलियां सब्जी के रूप में काम आती है। हाँ जी, हमारे तो बढ़ाते भी ऐसे बोलेंगे सारे बच्चे, भाई सभी के बढ़ाते हैं इसलिए बोलने की जरूरत नहीं है। तो हरी सब्जी के रूप में क्या काम में लेते हैं? हरी हरी फलियां, हरी हरी फलियां सब्जी बना लिया, राइट है भाई, जरूरत नहीं बताने की। सी थ्री प्लांट है ग्वार, हाँ जी वैसे ही पता है हमें सी थ्री प्लांट है, क्योंकि सी थ्री प्लांट वो वाले प्लांट होते हैं जिनमें सी थ्री साइकिल पाया जाता है। ये सी थ्री साइकिल या इसको कहते हैं सी थ्री चक्र। सी थ्री चक्र किसे कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण में पाया जाता है। और सी थ्री इसलिए बोलते हैं उसको क्योंकि इसके अंदर प्रकाश संश्लेषण का, बोले तो फोटोसिंथेसिस का, बोले तो प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थायी यौगिक, प्रथम स्थायी यौगिक पीजीए बनता है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनता है, या उसको कह दो थ्री पीजीए बनता है, क्योंकि तीन नंबर पे उसके फॉस्फोरस होती है तो थ्री पीजीए बनता है। ये थ्री पीजीए का पूरा नाम होता है स्टूडेंट्स थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल। ये थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल जो है वो प्रकाश संश्लेषण का पहला स्टेबल कंपाउंड होता है, पहला स्थायी यौगिक होता है, और ये एक्चुअली तीन कार्बन का होता है। तो जिनमें प्रकाश संश्लेषण का पहला स्थायी यौगिक तीन कार्बन का बनता है, तीन कार्बन का बनता है, तीन कार्बन का बनता है, उन पौधों को तो कहते हैं कार्बन तीन पादप, यानी कि सी थ्री प्लांट्स, कार्बन तीन पादप। और ये जो चक्र होता है जिसके अंदर ये होता है उसको बोलते हैं सी थ्री चक्र। सी थ्री चक्र की खोज, C three cycle, C three चक्र की खोज की थी केल्विन ने, केल्विन ने, सी थ्री चक्र केल्विन ने, केल्विन ने, केल्विन ने, इसलिए इसको केल्विन चक्र भी कहते हैं। सी थ्री चक्र, केल्विन चक्र, केल्विन चक्र, सी थ्री चक्र, सी थ्री चक्र, केल्विन चक्र, केल्विन चक्र। हाँ, केल्विन बेंसन, तो केल्विन चक्र भी बोलते हैं सी थ्री चक्र को। और सी फोर क्या होते हैं? देखिए दुनिया के ज्यादातर पौधे आपको सी थ्री प्लांट ही मिलेंगे, सी फोर बहुत कम होते हैं। सी फोर के बारे में बताता हूं मैं आपको। सी फोर प्लांट्स बोले तो सी फोर पादप वो वाले पौधे होते हैं जिनमें सी फोर चक्र पाया जाता है, जिनमें पाया जाता है सी फोर चक्र। सी फोर चक्र उस चक्र को बोलते हैं जिसमें प्रकाश संश्लेषण का, फोटोसिंथेसिस का, प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्टेबल जो कंपाउंड है, प्रथम स्थायी यौगिक है, वो होता है ओ ए ओ ए ओ ए ओ ए ए। प्रथम स्थायी यौगिक कौन सा होता है भाई? ओ ए ए। इसका पूरा नाम है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ऑक्सैलो, ऑक्सेलो, एक ही बात है भाई, ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल, ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल कितने कार्बन का है ठाकुर? ये चार कार्बन का ही, चार कार्बन का है बस। जिंदा को दन देख लो और आज को दन देख लो। इन पौधों को क्या कहने लगे? कार्बन चार पौधे, क्योंकि चार कार्बन का फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड बन गया ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। इसलिए इन पौधों को इस चार कार्बन के यौगिक होने के कारण ही, ये क्या है, चार कार्बन का कंपाउंड है, यौगिक है, इसीलिए इन पौधों को कहने लग गए कार्बन चार पादप, बोले तो C four plants, C four plants. और जिन जिनमें ये सी फोर प्लांट्स जो उनमें कौन सा चक्र मिला जिसमें ओ ए बन रहा है, उसका नाम है सी फोर चक्र। अगर हम सी फोर चक्र की बात करें तो इसकी, इसको खोजा था हैच वेस्लेक ने, इसलिए इसका दूसरा नाम है हैच स्लेक चक्र। सी फोर चक्र, हैच स्लेक चक्र, हैच स्लेक चक्र, सी फोर चक्र, सी फोर चक्र, हैच स्लेक चक्र। मतलब C four cycle is also called Hatch and Slack cycle, Hatch and Slack cycle. और किसमें खोजा? तो इन हैच और स्लेक दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने इसको खोजा था गन्ने में। सी फोर चक्र को गन्ने में, एक तो हो गया गन्ना जी, दूजा हो गया बाजरा जी, तीजा हो गया जवार जी, चौथा हो गया मक्का जी, पांचवा हो गया चौलाई, छठा हो गया एट्रिप्लेक्स, एक आधा और बच गया हो तो बच गया हो। बस यही पौधे सी फोर होते हैं, यही पौधे सी फोर पादप है, बाकी तो सारे, बाकी तो सारे सी थ्री होते हैं। इसमें मक्का का क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछते हैं। मक्का है सी फोर प्लांट, मक्का है सी फोर प्लांट, मक्का है सी फोर प्लांट, ये खूब आता है। तो इनको बस याद कर लो, ये सी फोर है, बाकी दुनिया के सारे पौधे सी थ्री ही होते हैं, सी थ्री ही होते हैं। अब बात करते हैं प्रोडक्शन की। दुनिया में भारत की धूम चलती है भाई, विश्व में भारत की धूम चलती है, विश्व में, है ना, वो पहले होता ना भारत, भारत में पिचहत्तर परसेंट होता है, यस। विश्व में नंबर वन पे कौन? भारत। और भारत विश्व का 75%, आई थिंक पहले अपन इंडिया में राजस्थान कर लिया, नहीं नहीं, विश्व में भारत 75% प्रोडक्शन करता है। सोचो आप, पूरी दुनिया के 230 के करीब देश है, उनमें से भारत अकेला 75% गंवार कर रहा है, बाकी सारे कंट्री मिलके कितना कर रहे हैं? मातृ कितना कर रहे हैं भाई? मातृ कर रहे हैं 25%। तो India on the top. Bharat में, भारत में अगर हम राजस्थान की बात करें, ठीक है भाई, राजस्थान की बात करें तो 68% आएगा राजस्थान में। राजस्थान में प्रोडक्शन, राजस्थान मारो राज अड़सठ आएगा भाई, पिछहत्तर विश्व में आएगा। राजस्थान में हो रहा है अड़सठ परसेंट ग्वार। और क्षेत्रफल, ये तो हो गया उत्पादन। और एरिया की बात करें तो राजस्थान हिंदुस्तान के 87% एरिया के हिसाब से 87% एरिया अकेले राजस्थान के पास है। मारा रे राजस्थान में सत्यासी परसेंट एरियो, मतलब बाकी जो राज्य बच गए ना सारे, वो सारे के सारे राज्य मिलके मतलब तेरह परसेंट ही गंवार बोते हैं। एरिया के हिसाब से तेरह परसेंट बोते हैं, प्रोडक्शन के हिसाब से वो लोग थर्टी टू परसेंट करते हैं। लेकिन धाक तो हमारी चल रही है ना भाई, क्या चल रहा है? बोला राजस्थान में गंवार चल रहा है, राइट है भाई। तो हिंदुस्तान में राजस्थान कितना परसेंट कर रहा है? अड़सठ परसेंट। एरिया कितना लेके बैठा है? सत्यासी परसेंट, राइट है। और वर्ल्ड के अंदर हिंदुस्तान, हिंदुस्तान में राजस्थान, सही है भाई। और बस तो क्षेत्रफल में उत्पादन में हम लोग नंबर वन पे आते हैं। और राजस्थान में Bikaner, Churu, Sikar, Jhunjhunu, Bikaner on the top generally रहता है, जनरली रहता है। तो मैं मान लूं भाई क्लियर हो गया, हिंदुस्तान का पिचहत्तर परसेंट गंवार हम लोग पैदा कर रहे हैं, हिंदुस्तान का पिचहत्तर परसेंट गंवार हम लोग पैदा कर रहे हैं, मतलब हिंदुस्तान पैदा कर रहा है। और हिंदुस्तान का सत्यासी परसेंट एरिया हम लोग लेके बैठे, सत्यासी परसेंट एरिया में क्षेत्रफल के हिसाब से सत्यासी परसेंट राजस्थान के पास है, अड़सठ परसेंट प्रोडक्शन में है। और बस हो गया पूरा। और राजस्थान में फिर बीकानेर आ गया। अब चलते हैं जलवायु, क्लाइमेट, क्लाइमेट या जलवायु। तो भाई कब बोलते हैं आपको पता है, खरीफ की फसल है, है ना भाई, सूखा सहन करने वाली फसल है, दिक्कत नहीं आती इसको। ड्रोट रेजिस्टेंट क्रॉप है, ड्रोट रेजिस्टेंट क्रॉप बोले तो सूखा सहन करने वाली फसल है। आपको बताया था वोट के बाद दूसरा नंबर है इसका, सूखा सहन करने वाली फसल है, ड्रोट रेजिस्टेंस क्रॉप है। तो इसको ज्यादा पानी वानी नहीं चाहिए भाई, ठीक है। सी थ्री साइकिल किसमें होगा? सभी पौधों में होगा, चार पांच पौधों को छोड़ के सभी में होगा भाई। सी थ्री साइकिल प्रकाश संश्लेषण में होता है। अब मुझे पता नहीं कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हो आप। देखो प्रकाश संश्लेषण जो होता है, प्रकाश संश्लेषण में दो प्रकार की अभिक्रियाएं होती है। एक होती है प्रकाश अभिक्रिया, एक होती है प्रकाश अभिक्रिया, एक होती है अप्रकाश अभिक्रिया। प्रकाश अभिक्रिया फिर दो प्रकार की होती है, एक का नाम होता है, मतलब इसको बोलते हैं फोटोफॉस्फोरिलेशन, और ये दो प्रकार का होता है, एक तो साइक्लिक चक्रीय, चक्रीय प्रकाश फास्फेटीकरण, एक होता है अचक्रीय प्रकाश फास्फेटीकरण, बोले तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, इसको बोलते हैं नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन। प्रकाश अभिक्रिया दो प्रकार की होती है, चक्रीय और अचक्रीय। अप्रकाश ये सब में पाई जाती है, चाहे दुनिया का कोई पौधा हो, चक्रीय भी होगा उसमें, अचक्रीय भी होगा। लेकिन अप्रकाश अभिक्रिया जो होती है वो या तो होती है सी थ्री या होती है सी फोर चक्र, या तो सी थ्री चक्र होता है इसके अंदर, या सी फोर चक्र होता है, या C A M crassulacean acid metabolism, ये पाया जाता है। लेकिन इनमें से किसी एक पौधे में एक ही होगी, जिसमें एक पौधे में एक ही होगी, ये तो सब में होगी, कोई भी पौधा हो दुनिया का, चाहे सी थ्री हो, सी फोर हो या सी ए एम हो, दुनिया में सब में चक्रीय प्रकाश फास्फेटीकरण होगा, अचक्रीय प्रकाश फास्फेटीकरण होगा, लेकिन इन तीनों में से कोई एक ही होगी। अगर वो ये वाला चक्र हो रहा है तो उसको बोलते हैं सी थ्री चक्र। सी थ्री चक्र के अंदर पहला स्थायी जो यौगिक बनता है वो पीजीए बनता है, पीजीए बनता है। सी फोर चक्र वो होगा जिसमें पहला स्थायी यौगिक चार कार्बन का यौगिक ओ ए बनेगा, इसमें भी ओ ए ए बना बनता है, लेकिन इसका थोड़ा प्रोसेस अलग है सी ए एम का, क्रूसिलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म। ये क्रेसुलेजी कुल के पौधों में होता है, जो मांसल पौधे होते हैं रेगिस्तान में उनके अंदर होता है, इनके अंदर रात में खुलते हैं, दिन में बंद रहते हैं, मतलब थोड़ा अजीब सा होता है, क्रेन्स एनाटॉमी, इस तरह से कुछ डिफरेंस इनके अंदर आते हैं। बाकी इस तरह से प्रकाश संश्लेषण होता है पौधों के अंदर, ठीक है my dear students. C three चक्र की खोज की थी केल्विन ने, इसलिए इसको केल्विन चक्र भी कहते हैं, पीजीए बनता है। सी फोर चक्र की खोज की थी हैच और स्लेक ने, और केम को खोजा था, क्रूसिलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म खोजा था रोहानी और उसके साथियों ने, रोहानी एटॉल। तो सूखा सहन समझ में आ गई, शायद यही क्वेश्चन होगा इनका। तो भाई सूखा सहन करने वाली है, जलवायु कैसी चाहिए? हॉट एंड ड्राई। सूखा सहन करने वाली है, जलवायु कैसी चाहिए? हॉट एंड ड्राई, बोले तो शुष्क व गर्म या गर्म व शुष्क, ये जलवायु चाहिए भाई, हॉट एंड ड्राई। 30 से 40 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा चाहिए, 30 से 40 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा, एनुअल रेनफॉल।
ज्यादा बरसात नहीं चाहिए। वार्षिक वर्षा की बात करें तो राजस्थान की, राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा राजस्थान में कितनी है? बोला साढ़े सत्तावन सेंटीमीटर कह दो, चाहे पांच सौ पिचहत्तर मिलीमीटर कह दो, लेकिन इतनी भी नहीं चाहिए। राजस्थान वाली औसत वार्षिक वर्षा भी इसको नहीं चाहिए, उससे कम में काम चल जाता है इसका। भारत की बात करें तो भारत की औसत वार्षिक वर्षा, average rainfall, average annual rainfall of India 1190 millimetre है या 190 सेंटीमीटर है। तो ये तो ग्वार के लिए बहुत ज्यादा हो गई, ये तो ग्वार के लिए बहुत ज्यादा हो गई। ग्वार को तो कितनी चाहिए? 30 से 40 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा चाहिए, जबकि राजस्थान में तो एवरेज साढ़े सत्तावन सेंटीमीटर हो रही है, राइट है भाई, और हिंदुस्तान में 190 सेंटीमीटर हो रही है। सही चल रहा है भाई, जबरदस्त, समझ में आ गया। तो इसको ज्यादा भाई सूखा सहन करने वाली है, सूखी जलवायु चाहिए, गर्म जलवायु चाहिए, 30 से 40 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा चाहिए। बीजांकुरण और जड़ों के विकास के लिए, बीजांकुरण जब सीड जर्मिनेशन हो रहा होता है, बीजांकुरण व विकास, जड़ों का विकास हो रहा है, तो बीजांकुरण हो रहा है, जड़ विकास हो रहा है, उस समय इसको टेम्परेचर चाहिए भैया 25 से 30। आपको पता है नॉर्मल वाला टेम्परेचर होता है 25 से 30, दुनिया का सबसे कंफर्टेबल टेम्परेचर में आता है ये। 25 से 30 में आराम से पौधे, पेड़ पौधे, जीव जंतु सभी आराम से जी लेते हैं। तो भाई सूखा सहन करने वाली फसल है, हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट चाहिए, 30 से 40 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा चाहिए। और बीजांकुरण के लिए बोले तो सीड जर्मिनेशन के लिए एंड रूट डेवलपमेंट के लिए इसको चाहिए 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड क्या चाहिए भाई? टेम्परेचर चाहिए। समझ में आ गया। और आगे चलते हैं भाई, मृदा, सॉइल के पास चलते हैं। तो सॉइल देखो, इसको ज्यादा जो है ना एक काली वाली पसंद नहीं है, है ना। It dislikes black soils, clay soils, no, it want only sandy loam Baba, sandy loam, sandy loam Baba, sandy loam, sandy loam Baba, sandy loam. Sandy बोले तो बलुई, सैंडी बोले तो बलुई, और लोम क्या होता है? दोमट। तो हिंदी में क्या बोलेंगे? बलुई दोमट, सैंडी लोम बाबा, सैंडी लोम, बलुई दोमट। दोमट मैंने आपको बताया था दो मिट्टियां होती है इसके अंदर, आधी के करीब तो काली मिट्टी होती है क्ले या सिल्ट लगभग, और आधी के करीब होती है सैंड बालू। लेकिन यहां बलुई दोमट का मतलब क्या हो गया? बालू थोड़ी ज्यादा रहेगी, बालू ज्यादा रहे ना तो उसको बोलेंगे बलुई दोमट, बराबर लगभग बराबर रहे तो दोमट, और क्ले ज्यादा रहे तो उसको बोलेंगे क्ले लोम, क्ले लोम बोलेंगे उसको, काली दोमट ऐसे बोलते हैं उसको। तो इसके लिए क्या चाहिए? सैंडी लोम बाबा, सैंडी लोम। लेकिन वाटर ड्रेनेज की व्यवस्था होनी चाहिए भाई, जल निकास की बेहतरीन व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि इसको पानी पसंद नहीं है, तो जल निकास की व्यवस्था जरूरी है। अगर खेत में पानी भरता है तो गुआर तो गयो रे बापू, गंवार तो गयो रे बापू, इसका मतलब पानी नहीं भरना चाहिए। वाटर ड्रेनेज की सम, जो है ना बड़ा सॉल्यूशन होना चाहिए, वाटर ड्रेनेज की व्यवस्था होनी ही चाहिए। तो जल निकास युक्त बलुई दोमट मृदा इसके लिए बेस्ट होती है। और इसको, इसकी पीएच, मिट्टी का जो पीएच है वो सात से आठ इसको पसंद है। It like seven to eight pH. थोड़ा सा हल्का सा क्षारीय या थोड़ा सा हाँ, क्षारीय एल्केलाइन पीएच थोड़ा इसको पसंद है, बेसिक पीएच इसको पसंद है। तो बात करें हम मृदा की, तो अच्छे जल निकास वाली दोमट मृदा इसके लिए बेस्ट है, सात से आठ पीएच वाली बेस्ट है, और बलुई दोमट बेस्ट है भाई। कौन सी बेस्ट है? बलुई दोमट। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद है उन्नत किस्में, इंप्रूव्ड वेराइटीज, इंप्रूव्ड वेराइटीज। तो पहले हम बात करेंगे संकर किस्मों की। जय जय शिव शंकर। तो ये वो शंकर नहीं है, वो अलग होते हैं, वो तो शंकर भगवान है। ये तो भैया दो अलग अलग पौधों के क्रॉस से बनी हुई संकर किस्म है। तो सबसे पहले हम हाइब्रिड वैरायटीज की बात करेंगे, संकर किस्मों की बात करेंगे। तो संकर किस्मों में पहली जो किस्म आती है वो है गोमा मंजरी। गोमा, गोमा मंजरी। एक तो गोमा मंजरी, एक तो कौन सी आ गई भाई? गोमा मंजरी। एक पूसा मौसमी, पूसा मौसमी, ये भी हाइब्रिड वैरायटी है और ये दोनों ही रेनी सीजन के लिए, बोले तो वर्षा ऋतु के लिए अच्छी होती है, रेनी सीजन के लिए बेस्ट होती है दोनों। गोमा मंजरी शंकर गंवार, पूषारा मौसमी शंकर गंवार। दो और है, एक पूसा नवबहार है, ये भी हाइब्रिड वैरायटी है, पूसा नवबहार ये भी हाइब्रिड वैरायटी है, और दूसरी दुर्गा बहार, ये भी हाइब्रिड वैरायटी है। लेकिन ये किसके लिए बढ़िया है? ये रेनी के लिए भी अच्छी है, rainy as well as summer season, गर्मियों में भी उग जाती है, दोनों के लिए अच्छी होती है तेरी पूषा नवबहार और दुर्गा बहार। आयो के भाई, तो कौन कौन सी आई? गोमा मंजरी पूसा मौसमी, दोनों शंकर ग्वार, पूषा नाव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार। गोमा मंजरी पूसा मौसमी, दोनों शंकर ग्वार, पूषा नाव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी तो है ग्वार कबीरा, शंकर है ये ग्वार। याद करना भाई, गोमा मंजरी पूषा मौसमी, दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार। भाई भजन तो मेरे हिसाब से ये आनी चाहिए थी, वो तो मुझे लग नहीं रहा उनसे कुछ फायदा होता है जो गाते हैं ओरिजिनली, तो तो ये ये मुझे लग रहा है ज्यादा अच्छा है। गोमा मंजरी पूषा मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार। गाए भाई गाए गाए। पूषा मंजरी पूषा मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर दुर्गा बाहर, दोनों शंकर ग्वार कबीरा, दोनों शंकर ग्वार। गोमा मंजरी पूषा मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर दुर्गा बाहर, दोनों शंकर ग्वार कबीरा, दोनों शंकर ग्वार। तो भैया चार किस्में हाइब्रिड मिल गई है। कौन कौन सी मिल गई? हाइब्रिड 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 हाइब्रिड। और अभी लेंगे सारी सारी किस्में, खत्म नहीं कर रहा हूं मैं। गोमा मंजरी पूषर मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार। लाइक मार दियो भाई, मनीष चौबीसा जी बड़े चिंतित चल रहे हैं, लाइक कर दियो बेटा, चाय पी इतनी देर में लाइक कर दियो। तो ये शंकर हो गई। गोमा मंजरी पूसार मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूसा नव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार। अब लेते दाने के लिए, दाने वाली कौन कौन सी किस्म है दाने के लिए, राइट है भाई। गोमा मंजरी पुषार मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार। चले दाने के लेते हैं। एक तो दुर्गा जय, दुर्गा जय, दुर्गा जय, दाना दाना दुर्गा जय, दुर्गा जय, दुर्गा जय दाना, ठीक है भाई, दुर्गा जय दाना। दुर्गापुरा सफेद, ये दुर्गा शब्द लगे हुए सब दुर्गापुरा से निकली हुई है। दुर्गापुरा सफेद, ये भी बहुत पूछते हैं भाई, खूब आती रहती है, ठीक है भाई, ये भी खूब आती रहती है। अंजलि ने तो पूरा लिख भी डाला। गोमा मंजरी पूषा मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूषा नव बाहर पूषा बाहर, ये भी शंकर ग्वार कबीरा, ये भी शंकर ग्वार।
राइट है भाई। चलिए ग्वार लेटे शब्द, भाई ग्वार लेटे शब्द नहीं, कोई सा भी शब्द ले सकते हैं आप, जी ए डब्ल्यू ए आर है ना, G U A R, G V A R, कोई सा ले लो, सही है। अच्छा उस शब्द कुछ और बोल रहा होगा। <laughs> दुर्गा, तो दुर्गा जे दुर्गापुरा सफेद, एक मरु गवार, कोई ये कहे मरु गंवार किसकी किस्म है? सर बाजरे की। अरे ढांडा गंवार लिखियो आगे है ना, तो ये तो आने का मतलब ही नहीं है, मतलब कंपटीशन में तो कम से कम, राइट है। चलिए आरजीसी 936 दुनिया की बेहतरीन वैरायटीज में आती है, आपको कई कंपटीशन में ये वाला क्वेश्चन मिल जाएगा। आरजीसी 936 गंवार, आरजीसी 936 गंवार, आरजीसी 936 गंवार, वेरी मोस्ट। आरजीसी 936 गंवार, आरजीसी 936 गंवार, आरजीसी 936 गंवार, याद कर ले भैया। आरजीसी 936 गवार, आरजीसी 936 गवार, वेरी मोस्ट वेराइटी आरजीसी 936 गवार। देखना आप, देखना किताबों में उठा के, बहुत मिलेगा ये क्वेश्चन। आरजीसी 936 गवार, आरजीसी 936 गवार, आरजीसी 936 गवार, आरजीसी 936 गवार। सही है, सही है भाई। विकास चांदोले जी सर रविंद्र जी की क्लास आज आएगी क्या? आ जाएगी, आज क्यों नहीं आएगी, कंटिन्यू आ रही तो। आरजीसी एक सौ सत्तानवे गंवार, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ सत्यासी गवार, nine eight seven, RGC sorry nine eight six six सत्यासी भी क्या होगी यहां पे, पहले सिक्स, आरजीसी नौ सौ छियासी बोलो एटी सिक्स गवार, राइट है भाई। आरजीसी चार सौ सत्रह, आरजीसी फोर वन सेवन, आरजीसी चार सौ सत्रह, आरजीसी नौ सौ सत्रह, आगे थोड़ी ऊपर नहीं आई हुई, आरजीसी नौ सौ सत्रह, ये भी गंवार, लिखते जाओ भाई। आरजीसी एक हजार दो, आरजीसी एक हजार दो गंवार, आरजीसी एक हजार तीन, तो एक हजार तीन, आरजीसी एक हजार तीन, आरजीसी एक हजार सत्रह, ये खूब है इसकी वैरायटी, एक हजार सत्रह, राइट है भाई। मरु गंवार ऑलरेडी आ गया। आरजीसी दस इकतीस, एक हजार इकतीस, तो one zero three one, RGC एक हजार इकतीस। उसके बाद ये आपकी आरजीसी एक हजार छियासठ, आयोर आयोर ग्वार की किस्म, आरजीसी एक हजार छियासठ, इसमें शाखा नहीं होती, शाखा रहित होती है।
एक रहेगी एच सी पिचहत्तर, एच सी पिचहत्तर। तो एक बार फिर से अपन को एक बार लिख लेते हैं ताकि एक साथ आपको दिखती रहे, फिर अपन सॉन्ग बनाएंगे इनका। तो सबसे पहले दुर्गा जय, दुर्गा जय हो गई, दुर्गापुरा सफेद होगी, दोनों बहुत अच्छी वैरायटी है, बहुत इंपॉर्टेंट वैरायटी है, राइट है भाई। उसके बाद आपका मरु गंवार हो गया, ये कौन सा हो गया, मरु गंवार, ये हो गया। उसके बाद पूरी आरजीसी सीरीज हो गई, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आरजीसी 936, तो आरजीसी 936, राइट है भाई। आरजीसी 936 गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार 986, तो आरजीसी 936 गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी दो सौ वो कौन सी हो गई, नौ सौ छियासी हो गई ना, नौ सौ छियासी तक आ गई। फिर 917, 917, आरजीसी 917। अब 1000 वाली सीरीज में देखो, 1002, 1003, 1017, 1062, नहीं छियासठ, पहले इकतीस रहेगी, 1031, 1062, नहीं छियासठ, छियासठ, ये हो गई। तो ये आरजीसी की पूरी सीरीज हो गई। और एक रह गई बस, कौन सी, एच सी पिचहत्तर। तो ये मोटी मोटी वैरायटी है जो जनरली दाने के लिए उगाई जाती है, हरी फलियों के लिए नहीं, दाने के लिए उगाई जाती है। ये मोटी मोटी हो गई। चलो अभी शुरू कर देते हैं, हम्म शुरू कर देते हैं। हो गए, लिख तो लिया भाई। दुर्गा जय हो गई, दुर्गापुरा सफेद हो गई, मरु गंवार हो गई, फिर आरजीसी की सीरीज हो गई, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गंवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गंवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गंवार, एच सी पिचहत्तर गंवार। शुरू कर दे। दुर्गा जय दुर्गा जय दुर्गा जय ग्वार, ओम जय जगदीश हरे, दुर्गा जय दुर्गा जय दुर्गा जय गंवार, दुर्गा पूरा सफेद गंवार, मरु गंवार मरु गंवार, दुर्गा जय दुर्गा जय दुर्गा जय गंवार, दुर्गा पूरा सफेद गंवार, मरु गंवार। ये हो गया। फिर आरजीसी नौ सौ छत्तीस गंवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गंवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गंवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गंवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गंवार, आरजीसी एक, एक हजार दो गंवार। हो गया भाई। कंचन भार, चलो भाई बच्चों ने कहा कंचन भार वो सब्जी वाली में आएगी बेटा, सब्जी वाली में आएगी, वो सब्जी वाली में आएगी।
हम्म, अभी सब्जी वाली नहीं आई तो ये दाने वाली आई है, जल्दी सर जी चालीसा जल्दी याद होती है, मतलब वो, वो उसकी कबीरा वाली। <laughs> चलो कबीरा वाली ले लो, कबीरा वाली ले, यही कर लो ऐसी। दुर्गा जय गवार, दुर्गा पूरा सफेद गवार, दुर्गा जय गवार, दुर्गा पूरा सफेद गवार, मरो गवार, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, मरो गवार, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी एक हजार तीन गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी एक हजार तीन गवार, आरजीसी एक हजार सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार इकतीस गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ गवार। दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गा पूरा सफेद भी, दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गा पूरा सफेद भी, मरो ग्वार ऐसी सत्रह दोनों ही गवार है। राटू कुछ हुआ? दुर्गा जय गवार है, दुर्गा पूरा सफेद गवार, दुर्गा जय गवार। ये दुर्गा शब्द आया कहां से? दुर्गापुरा से। दुर्गा शब्द कहां से आया भाई? दुर्गापुरा से। तो दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गापुरा सफेद गवार, मरो ग्वार ग्वार है, ऐसी सत्रह ग्वार है। आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी एक हजार तीन गवार, आरजीसी एक हजार सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार इकतीस गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ गवार, आरजीसी एक हजार इकतीस गवार। दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गा पूरा सफेद गवार, दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गा पूरा सफेद गवार। मरो ग्वार ग्वार है, ऐसी पिचेतर ग्वार है, मरु ग्वार ग्वार है, ऐसी पिचेतर ग्वार है। आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी एक हजार तीन गवार, आरजीसी एक हजार सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार इकतीस गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ गवार। दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गा पूरा सफेद गवार, दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गा पूरा सफेद गवार। मरो ग्वार ग्वार है, ऐसी पिचेतर ग्वार है, मरो ग्वार ग्वार है, ऐसी पिचेतर ग्वार है। आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी एक हजार तीन गवार, आरजीसी एक हजार सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार इकतीस गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ गवार। दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गापुरा सफेद गवार, दुर्गा जय ग्वार है, दुर्गापुरा सफेद गवार, मरो ग्वार ग्वार है, एच सी पिचहत्तर ग्वार है, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छत्तीस गवार, आरजीसी एक सौ सत्तानवे गवार, आरजीसी नौ सौ छियासी गवार, आरजीसी चार सौ सत्रह गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी नौ सौ सत्रह गवार, आरजीसी एक हजार दो गवार, आरजीसी एक हजार तीन गवार, आरजीसी एक हजार सत्रह गवार, मर्रो ग्वार हो गया पहले, आरजीसी एक हजार इकतीस गवार, आरजीसी एक हजार छियासठ ग्वार। तो ये मोची मोची वेराइटीज है। अंजलि कह रही है ग्वार क्रांति भी भाई नहीं आ गई होगी। चलिए आगे चलते हैं। सब्जी, सब्जी बनाए लो। तो अगली आ गई सब्जी के लिए कौन सी, सब्जी के लिए कौन सी? तो पूषा नवबहार पहली आ गई, पूषा नवबहार ऊपर भी आई थी, हाइब्रिड वैरायटी में भी है। पूषा नवबहार आई थी क्या? हाँ आई थी ना। गोमा मंजरी पूसा मौसमी दोनों शंकर ग्वार, पूसा नव बाहर दुर्गा बाहर, ये भी शंकर ग्वार, कबीरा ये भी शंकर ग्वार, उसमें आई थी। तो पूषा नव बाहर सब्जी के लिए है, दुर्गा बाहर भी सब्जी, दोनों किसके लिए आ गई? सब्जी। पूषा मौसमी भी, ये संकर ये सब, पूषा मौसमी, पूषा मौसमी। तीसरी दुर्गापुरा सफेद, ये दोनों में आ रही है, दाने के लिए भी है और सब्जी के लिए भी है, दोनों के लिए होती है। ऊपर आया दाने के लिए भी आई थी दुर्गापुरा सफेद, याद होगी, कोई बात नहीं। दुर्गा जय, ये भी दोनों के लिए आ रही है, दुर्गा जय भी दोनों में आई है, दाने के लिए भी सब्जी के लिए भी, दोनों में काम में आ रही है भाई। इसके बाद कंचन बहार, कंचन बहार और जो एस के आर यू से निकली, इसका एम तेरह दूसरा एम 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 तेरह M eighty three, M eighty three ये एस के आर यू बोले तो स्वामी केशवानंद राजस्थान एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी बीकानेर से निकली हुई है। ठीक है भाई, कहां से? एस के आर यू बीकानेर से। और एक हो गई आपकी, बस यही हो, क्या होगी, सारी होगी। हम्म तो कौन कौन सी सब्जी के लिए होगी? पूषा नव बहार सब्जी गवार है, दुर्गा बहार भी सब्जी गवार, पूषा सदा बहार सब्जी गवार है, पूषा मौसमी भी ग्वार कबीरा, पूषा मौसमी भी ग्वार, दुर्गा पूरा सफेद सब्जी वाला, दुर्गा जय सब्जी ग्वार, कंचन बहार भी सब्जी गवार है, पूषा नव बहार कबीरा सब्जी वाला ग्वार। ऐसे भी कर सकते हैं। पूषा नव बहार सब्जी गवार है, दुर्गा बहार भी सब्जी गवार, पूषा सदा बहार सब्जी गवार है, पूषा मौसमी ग्वार कबीरा सब्जी वाला ग्वार, दुर्गा पूरा सफेद है सब्जी तो वाला, दुर्गा जय भी सब्जी, कंचन बहार भी सब्जी गवार है, हो गई सारी याद कबीरा, हो गई सारी याद। ऐसे भाई देखो जनरली वो पहले आएगी, पूषा नौ बहार पहले याद कर चुके हैं, दुर्गा बहार कर चुके हैं, पूषा सदा बहार कर चुके हैं, पूषा मौसमी कर चुके, दुर्गा पूरा सफेद कर चुके, दुर्गा जय भी कर चुके, फिर बची क्या? कंचन बहार, कंचन बहार बची है बस एक, बाकी तो पहले याद हो गई। तो पूषा नौ बहार सब्जी वाला ग्वार है, दुर्गा बहार भी ग्वार, पूषा सदा बहार सब्जी गवार है, पूषा मौसमी भी कबीरा सब्जी वाला ग्वार, दुर्गा पूरा सफेद है सब्जी गवार, दुर्गा जय भी सब्जी, कंचन बहार भी सब्जी वाला ग्वार है, हो गई वैरायटी याद कबीरा, पहले ही आ गई सारी। कंचन बहार के अलावा तो पहले ही आ गई सारी की सारी। अब आ गए हम बीज दर, अब टाइम कम बचा हुआ है, सर आने वाले हैं बीज दर। सीड रेट, आई आई ओ सीड रेट बीज दर, सीड रेट बीज दर, बीज दर देखो ग्वार की जो प्योर फसल होती है, बोले तो प्योर मतलब शुद्ध फसल है, उसको चाहिए पंद्रह से बीस किलोग्राम। अरे वाह, ये तो हमने ज्यादातर दलहनी फसलों में यही तो पढ़ा था। अधिकांश दलहनी फसलों में बीज दर होती क्या है? पंद्रह से बीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, पंद्रह से 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर ही होती है जनरली। तो प्योर अगर आप अकेला ग्वार बो रहे तो 15 से 20 किलो प्रति हेक्टेयर यही मिला था ज्यादातर दलहनी फसलों के अंदर। और मिश्रित फसल वही सेम छे, ये तो क्या है, शुद्ध फसल। अकेला गंवार बो तो 15 से 20 किलो प्रति हेक्टेयर, लेकिन अगर आप किसी के साथ मिश्रित कर रहे हैं तो मिश्रित फसल में भी अधिकांश फसलें दलहनी में यही आया था, 8 से 10, 8 से 10, मिश्रित फसल में 8 से 10, 8 से 10, 8 से 10, सेम टू सेम बाकी दलहनी फसलों की तरह ही है। शुद्ध फसल है 15 से 20, शुद्ध फसल है 15 से 20, मिश्रित फसल है भैया 8 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, राइट है भाई। लेकिन चारे के लिए बोए तो, चारे के लिए बोए तो भी जनरली यही मिलेगी आपको। चारे के लिए किसी फसल को बोते हैं तो चारा 40 बोले तो चाचा, चाचा, चा चा बोले तो चारा, है ना, लीस जनरली आपको ये मिलेगा चाचा, आई आई ओ चाचा चाचा। तो 40 से 45, चारा 40 बोले तो 40 से 45 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर अगर आपको ग्वार का चारा चाहिए तो। आई आई ओ चाचा चाचा बोले तो चारा 40 जी। अगर सब्जी के लिए बोल रहे हो, सब्जी उगवाए दो सब्जी, तो 35 किलोग्राम सब्जी वाला, सब्जी वाला ग्वार बोवाई दो 35 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर सब्जी वाला, वो सब्जी वाला। तो ये तो सारी याद होगी भाई। प्योर करो 15 से 20, मिश्रित फसल बोले तो 8 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, चारा 40 चाचा चाचा, और सब्जी 35 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। अब लेते हैं बुआई का समय एवं विधि, time and method of sowing, time and method of sowing. तो 30 बाई 10 बोले तो आर इंटू आर कितना हो गया, 30 centimetre. R into R Rajasthan के हिसाब से, राजस्थान के हिसाब से है, मैंने तमिलनाडु की बुक्स में देखा था, वहां तो 60 बाई 10 लिखा हुआ था, 60 बाई 10 है ना, लेकिन राजस्थान के हिसाब से 30 इंटू 10 और ये पी इंटू पी हो गया। पौधों की संख्या निकालना आता होगा, ये मीट है ना सेंटीमीटर में भाई, 30 सेंटीमीटर बाई 10 सेंटीमीटर। पौधों की संख्या कैसे निकालते हैं, बोला सर ऊपर एरिया लिखते हैं, नंबर ऑफ प्लांट्स निकालने के लिए क्या करते हैं, ऊपर तो नान्या क्षेत्रफल आवे रे, लेकिन वो आएगा किसमें, मीटर स्क्वायर में, वर्ग मीटर में। नीचे आता है R into P, R into P, R किसमें आएगा, कतार से कतार की दूरी मीटर में आएगी, ये भी मीटर में आएगी। तो बराबर क्षेत्रफल कितना हो गया मीटर में, मीटर स्क्वायर में, एक हेक्टेयर में होता है 10,000, दो हेक्टेयर में लगाओगे तो 20,000, दो इंटू दस हो जाएगा। आर कितनी थी, 30 सेंटीमीटर थी, मीटर में बदल ले, चामड़े की पुतली 100 का भाग लगा ले। पी कितना था, 10 सेंटीमीटर था, मीटर में बदल ले, 100 का भाग लगा ले, 100 का भाग लगा ले भाई। वो इस प्रॉब्लम आ रही है, आ रही है नहीं, सही चल रहा है, तो अब क्या करेंगे, ये ऊपर चले जाएंगे दोनों, तो ऊपर हो जाएगा दस हजार इंटू सौ इंटू सौ बटा तीस इंटू दस। मुझे पता है बहुत सारे बच्चों ने निकाल भी लिया। देखो तीन तैतीस तीन सौ तैतीस, तीन लाख तैतीस हजार तीन सौ तैतीस पौधे आ जाएंगे राजस्थान के हिसाब से। और बाकी तो मैंने कहा ना, जो तमिलनाडु के जो यूनिवर्सिटी के नोट्स उसमें डाल रखे साइट में, वहां तो साठ बाई दस दे रखा था इसको। अब लेते हैं प्रमुख मेजर इंसेक्ट, प्रमुख कीट, मेजर इंसेक्ट, क्या क्या कीड़े लगते हैं। तो पहला जो कीड़ा है, पहला पहला कीड़ा रे, वो है लीप हॉपर। लीप हॉपर है ना, पत्ती का फुदका। पत्ती का फुदका से बचने के लिए डाईमिथोएट, डाईमिथोएट, लीप हॉपर से बचने के लिए डाईमिथोएट तीस ईसी। ये ईसी ईसी क्या है, ये ईसी ईसी याद है किसी को? ईसी पढ़ाया था मैंने, इमल्सीफाइबल कंसंट्रेशन। ईसी क्या होता है? इमल्सीफाइबल कंसंट्रेशन। किसी को याद है कैसे बनाते ईसी का गोल? बहुत सारे बच्चों को याद होगा जो दोपहर की एक बजे क्लास लेते हैं। क्या था उसमें? कार्बनिक। ये तीस तो क्या होता है? ये तो केमिकल की मात्रा है, रसायन की मात्रा है, मतलब तीस परसेंट इसमें प्योर केमिकल है, बाकी तो दूसरे पदार्थ मिलाए हुए हैं। लेकिन ये ईसी ईसी क्या है? ये ईसी ईसी कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, तारपीन में घुलते, पेट्रोल में घुलते, है ना, ईथर में घुलते, अल्कोहल में घुलते। तो घोल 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 घोल, याद है? तो उसको घोल दे जिसमें घुलता है। उसके बाद में एक मिलाएंगे इमल्सीफाइंग एजेंट, इमल्सीफाइंग एजेंट पाइसी कारक, और फिर पानी में डाल देंगे, हो गया ईसी का सॉल्यूशन। क्या बोला मैंने? कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, ईथर में घुलते, पेट्रोल में घुलते, जाइलीन में घुलते, अल्कोहल में घुलते। तो घोल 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 घोल, जिसमें घुलता उसमें घोल। उसके बाद एक इमल्सीफाइंग एजेंट मिला और इस पूरे को ले जाके पानी में डाल दे, हो गया पाइस का सॉल्यूशन। ऐसे बनाते हैं। तो ये आप जो ना डाइमिथोएट तीस ईसी का वन एम एल प्रति लीटर के हिसाब से इसकी एक एम एल एक लीटर पानी में घोल के छिड़काव कर सकते हैं। लीफ हॉपर तो मिलेगा ही नहीं आपको भाई। या मिथाइल डिमेटोन भी ले सकते हैं। दूसरी दवाई क्या ले सकते हैं केमिकल? मिथाइल डिमेटोन। तो लीफ हॉपर तो हो गयो रे बापू, कीड़ा को तो नाश हो गयो रे बापू। दूसरा आगे एक लगता है इसमें एस विविल, एस विविल है ना, इसको राख जैसी गुजिया, विविल को गुजिया, हिंदी में गुजिया भी कहते विविल, बस तो विविल ही सही शब्द है। इसके लिए क्या करते हैं? फोसालोन छिड़काव करेंगे आप, फोसालोन का छिड़काव ये भी लगता है इसके अंदर, फोशालोन का छिड़काव कर देंगे भाई। एक पोड बोरर लगता है, फली छेदक, फली छेदक पोड बोरर, जैसे चने में था ना हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, हेलियोथिस आर्मीजेरा, ऐसे ही पोड बोरर इसमें भी लगता है। इसके लिए क्यूनोल फोस का स्प्रे कर देंगे, क्यूनोल फोस का छिड़काव, क्यूनोल फोस का क्या कर देंगे, छिड़काव। क्यूनोल फोस है ना, मिल जाएगा, उसका छिड़काव कर देंगे। पच्चीस ईसी में आता है, पच्चीस ईसी क्यूनोल फोस पच्चीस ईसी, पच्चीस परसेंट केमिकल है, इसी मैंने बताई दिया। कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, ईथर में घुलते, पेट्रोल में घुलते, जाइलिन में घुलते, अल्कोहल में घुलते, तो गोल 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 और मिला दे इमल्सिफाइंग एजेंट और पानी में डाल दे, हो गया। या कार्बेरिल भी ले सकते हैं आप, पचास डब्ल्यू पी इसको कंट्रोल करने के लिए, कार्बेरिल पचास डब्ल्यू पी। ये डब्ल्यू पी क्या होता है? वेटेबल पाउडर, वेटेबल पाउडर। ये क्या होता है बताओ? देखिए वेटेबल पाउडर, इसका भी गाना है, बताओ क्या गाना है? कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, बार बार हिलाना पड़ता है। कार्बनिक कीटनाशी वो जल में नहीं घुलते, बार बार हिलाना पड़ता है। वेटिंग एजेंट मिलाने पर नहीं बार बार हिलान। अगर जो कार्बनिक कीटनाशी है वो बार बार हिलाना पड़ता है उनको, फिर वापस जाके पेन में बैठ जाती है। तो एक वेटिंग एजेंट आता है, वो वेटिंग एजेंट मिला दो, उसके कण पानी में लटके रहेंगे, घुलेगी नहीं लेकिन लट, जो कण है ना वो लटके रहेंगे, नीचे नहीं बैठेंगे, उसको बोलते हैं वेटेबल पाउडर। कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, बार बार हिलाना पड़ता है। वेटिंग एजेंट मिलाने पर नहीं बार बार है, फिर हिलाना नहीं पड़ेगा आपको, राइट है भाई, उसको बोलते हैं डब्ल्यूपी। तो आप ये भी डाल सकते हैं, क्या डाल सकते हैं? कार्बेरिल पचास डब्ल्यूपी वाला भी दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा सफेद लट भी लगती है, जिसको आपने पूरा डिटेल भी पढ़ लिया, व्हाइट ग्रब, होलोट्रिकिया कॉन्सेनगुनिया, ये भी लगता है। कातरा लगता है इसमें, बताओ, माहू है ना, ये भी लग जाता है भाई, माहू। हालांकि माहू तो रब्बी में लगना चाहिए, माहू तो नहीं लगे, गलत है, माहू कैसे लगेगा। अब आ जाओ इसके रोग कौन से हैं, तो भैया एक तो इसमें छाछा लगता है, इसका एक डिजीज है बहुत इंपॉर्टेंट, मेजर डिजीज, मेजर डिजीज छाछा बोले तो पाउडरी मिल्ड्यू। पाउडरी मिल्ड्यू में क्या होता है? सफेद सफेद पाउडर जैसे धब्बे दिखते हैं, पाउडरी मिल्ड्यू या छाछिया।
या चूर्णिल आसिता भी कहते हैं इसको, और क्या कहते हैं, चूर्णिल आसिता, चूर्णिल आसिता। इसमें क्या होते हैं, सफेद पाउडरी धब्बे दिखते हैं, पत्तियों के ऊपर ज्यादा दिखते हैं पाउडरी धब्बे, यानी कि धब्बे होंगे उसके अंदर पाउडर सा लगा हुआ दिखेगा ऊपर, ये दिखते हैं। और ये भैया केराथेन, कोई भी सल्फर वाली इसको कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं, छाछिया रे केराथेन, छाछिया रे केराथेन, केराथेन सल्फर युक्त, सल्फर युक्त फंजीसाइड है, कवकनाशी है इसको, हाँ इरिसिपी पोलीगोनी से होता है जनरली ये, राइट है भाई। तो इसके लिए क्या करेंगे आप, केराथेन 0.1% का छिड़काव, या फिर कोई भी सल्फर वाली की और दूसरी भी ले सकते हैं, या डायरेक्ट सल्फर ही डाल देंगे, या फिर सल्फर का ही प्रयोग कर देंगे, सल्फर पाउडर ही डाल देंगे। और पाउडर कितने डालते हैं भाई, किसी की डस्ट कितने डालते हैं, सल्फर डस्ट कितने डालेंगे, बोला सर हमेशा पाउडर डालते हैं 20 से 25 किलोग्राम, तो यहां सल्फर डाल देंगे 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, छाछा रुक जाएगा। या फिर वेटेबल सल्फर डाल देंगे, वेटेबल पाउडर जो अभी बताया था ना वेटेबल, तो वेटेबल सल्फर भी डाल सकते हैं आप। वेटेबल सल्फर कितने डालोगे, 2 ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से। अब ये वेटेबल सल्फर क्या है, वही वेटेबल पाउडर भी बताया था, कार्बनिक कीटनाशी जल में नहीं घुलते, बार बार हिलाना पड़ता है, वेटिंग एजेंट मिलाने पर नहीं बार बार हिलाना पड़ता है। तो छाछो लाग्यो रे छाछो, छाछा रे केराथेन, छाछा रे केराथेन, या फिर सल्फर, या फिर सल्फर। तो सल्फर 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से या तो पाउडर छिड़क देने का, या फिर वेटेबल पाउडर के रूप में घोल लेने का सल्फर को 2 ग्राम पर लीटर के हिसाब से और छिड़काव कर देने का। एक डिजीज और लगती है ब्लाइट। ब्लाइट इसकी है ना इंपॉर्टेंट डिजीज है, मतलब ज्यादा महत्वपूर्ण है, मुख्य रोग है इसका ब्लाइट डिजीज। ये ग्वार का ना मेजर डिजीज है, मुख्य रोग है, मेजर डिजीज, ज्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है blight, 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 blight. और इसमें कौन सी ब्लाइट लगती है, बैक्टीरियल ब्लाइट। कौन सी ब्लाइट है इसमें, बैक्टीरियल, बैक्टीरिया वाली ब्लाइट है वो वो ब्लाइट नहीं, अर्ली ब्लाइट, अल्टरनेरिया सोलेनाई वाली ब्लाइट नहीं इसमें। इसमें क्या लग रहा है, जीवाणु अंगमारी, मतलब इसको आप चाहो तो डायरेक्टली लिख सकते हो बैक्टीरियल ब्लाइट, बैक्टीरियल ब्लाइट, जीवाणु अंगमारी रोग, जीवाणु झुलसा कह दो चाहे, जीवाणु अंगमारी या जीवाणु झुलसा, जीवाणु वाला है। और किस जीवाणु से होता है बैक्टीरियल ब्लाइट, ये होता है जेंथोमोनास साइमोप्सिस से, जेंथोमोनास एक जीवाणु है जो सिट्रस कैंकर भी करता है, जेंथोमोनास सिट्राई, है ना भाई। तो जेंथोमोनास या जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस वैरायटी सिट्राई, ऐसे पढ़ा होगा आपने। तो जेंथोमोनास है ना, साइमोप्सिस, इसका नाम ही क्या है, साइमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा के हिसाब से जेंथोमोनास साइमोप्सिस, जाति क्या है भाई, साइमोप्सिस नामक जीवाणु से होता है, नामक जीवाणु से होता है, होता है। तो बैक्टीरियल ब्लाइट इसकी मेजर डिजीज है, मुख्य रोग है, सबसे भयंकर रोग है, यूं कह सकते हैं आप। इसे धीरे धीरे पौधे की पत्तियां क्या होगी, गिरने लग जाएगी, पौधा जला सा लगेगा, झुलसा वासा लगेगा। तो ये इसकी मेजर डिजीज है बैक्टीरियल ब्लाइट। कुछ हुआ क्या भाई, bacterial blight is the major disease of guar, Cyamopsis tetragonoloba और Cluster Bean. अब लेते हैं सीधा ही यील्ड पे आ जाते हैं, उपज पे। तो आई रे आई रे लास्ट में उपज, यील्ड, उपज, यील्ड, उपज या यील्ड। इससे देखो 10 से 15 क्विंटल तो मिल जाएगा राजस्थान के हिसाब से दाना रे, दाना दिलवाए दो, ये तो मिल गया दाना, दाना दाना 10 से 15 क्विंटल। अगर सब्जी के लिए बोई है तो 60 से 70 क्विंटल, 60 से 70 क्विंटल मिल जाएगी हरी फलियां, हरी फलियां। तो 10 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तो दाना मिल जाने का, 60 से 70 क्विंटल हरी फलियां। और चारे के लिए बोएगी चारा, चारा तो 250 से 300 क्विंटल आपको चारा भी मिल जाएगा। अब ये मत करना कि एक ही फसल से हम सारे ले लेते हैं, ये कब मिलेगा, जब आपने हरी सब्जी के लिए बोई तब भी मिलेगा, ऐसे नहीं भाई दाना भी मिल जाएगा, इसलिए हरी सब्जी के लिए बोने पर ही मिलेगा। और चारे के लिए बोओगे तो ऐसे नहीं भाई एक फसल से कोई फसल हो उससे 10 से 12 15 क्विंटल तो मिल जाएगा दाना, तो फिर दाना ही मिलेगा, बाकी नहीं मिलेंगे। जिसके लिए जो बोई है, दाने के लिए बोई है तो दाना ही मिलेगा, ध्यान रखना इसको समझना। और अगर आपने फलियों के लिए हरी सब्जी के लिए बोई है तो फिर फलियां ही मिलेगी उससे, फिर उससे वो दाने ही नहीं मिलेंगे भाई ये भी ले लो और ये भी ले लो, बाबा जी को भंडारो है सारो थे ही ले लो, है ना भाई। और अगर चारे के लिए बोया है तो 250 से 300 क्विंटल चारा मिलेगा, जिसके लिए बोया है वही मिलेगा। दोबारा ध्यान देना, एक फसल से सब कुछ नहीं मिलेगा आपको, जिस हो गया सर, जिसके लिए बोया वो ही मिलेगा। दाने के लिए बोया तो 10 से 15 क्विंटल दाना, है ना भाई। सब्जी के लिए बोया तो 60 से 70 क्विंटल हरी फलियां, और अगर आपने चारे के लिए बोया तो 250 से 300 क्विंटल हरा चारा रे, हरा चारा रे, हरा चारा, हरा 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 शब्द भी आएगा उसके अंदर, ठीक है भाई। तो फिर हो गया टाइम, चलते हैं भाई। उसके बाद सवा बजे फिर से मिलते हैं। और सवा कल टेस्ट दे दिया होगा सुपरवाइजर का, जिन्होंने नहीं दिया है वो मोबाइल ऐप डाउनलोड करके टेस्ट दे दे। जिनको पीडीएफ मिल चाहिए, पीडीएफ पीडीएफ है ना, पीडीएफ पोर्टेबल डिस्क कुछ इसका नाम होता है, पीडीएफ में नोट्स चाहिए, वो नौ सौ सौ तेरह चौदह पे व्हाट्सअप करें। व्हाट्सअप करने के बाद भी अगर नोट्स उस ग्रुप में अभी नहीं है तो आप मुझे पर्सनली, भाई सर अभी पुराने नोट्स तो मुझे डाल दो, बाकी मैं मंगवा लूंगा। तो अपना नाम लिख के, हाई लिख के, कुछ भी लिख के नौ सौ सौ तेरह चौदह मानस प्रताप सिंह जी टाइप कर दिया जाए, nine double zero one double zero one three one four Nikita बेटी ने टाइप कर दिए, उसके ऊपर व्हाट्सअप करें अपना नंबर, आप ग्रुप में जुड़ जाएंगे, आपको ऑटोमेटिक डेली तीस क्वेश्चन की पीडीएफ मिलेगी, क्वेश्चंस मिलेंगे। और अब तो नई क्रॉप और आएगी भाई, अगली क्रॉप जो पढ़ाऊंगा उसके भी तो नोट्स आएंगे ना, यस, तो उसके नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, सवा बजे फिर मिलने वाले हैं। ऐप कौन सा है भाई? यही ऐप है जिसका जो चैनल का नाम है वो ही प्रभु ऐप का नाम है, चैनल का नाम ही ऐप का नाम है। गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आपको। डेली टेस्ट, डेली तो नहीं, एक दो दिन छोड़ के टेस्ट लगते हैं। कल सुपरवाइजर का लगा हुआ, अभी भी दे सकते हैं आप सुपरवाइजर वाले टेस्ट को। तो बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम। ये आपको।